Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं एक एग्री सेगमेंट के स्टॉक से, यानी कि एग्रीकल्चर से रिलेटेड ये छोटा सा स्टॉक जो कि LIMELIGHT से काफ़ी दूर है। इस स्टॉक से हमको बहुत कुछ सीखने को मिलने वाला है। SMART MONEY के एक्टिवेशन की बात करेंगे, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म अलग-अलग तरीके की INVESTMENT की बात करेंगे, अपॉर्चुनिटीज मल्टीपल टाइम फ्रेम्स की हम बात रेगुलर बेसिस पे करते रहते हैं। तो इस स्टॉक का एग्जाम्पल लेके बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिलेगी। अपॉर्चुनिटी है या नहीं, मौका है या नहीं, आप खुद समझोगे। तो चलिए देखते हैं। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप ज्वाइन कर सकते हो Join Button पर क्लिक करके। हमेशा याद रखें, लर्निंग को प्रायोरिटी देनी है। टिप्स, रिकमेंडेशन, अलग-अलग तरीके की कॉल्स मार्केट में बेची जाती हैं, उनसे दूर रहें। लर्निंग को हमेशा प्रायोरिटी दें, जिसकी वजह से आपको लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से बहुत ही बढ़िया फायदा होगा अगर आप लर्निंग को प्रायोरिटी देते हो तो। अब सीधे आज की डेट में देखिए, ये नेचुरल गैस को हम साइड कर देते हैं, जिस स्टॉक की हम बात कर रहे हैं पहले वो आपके सामने एराइज एग्रो लिमिटेड। ये देखिए एक छोटा सा स्टॉक जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 200 करोड़ का है, लेकिन पिछले कुछ टाइम से रेवेन्यू बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ती हुई देखने को मिल रही है, अच्छी पॉजिटिव बात है। लेकिन जरा देखिए, देखिए जो लोग थोड़ा सा खेती बाड़ी से वाकिफ हैं, मैं आपको बहुत ही फैक्ट और बहुत ही ग्राउंड लेवल की बातें बताऊंगा। देखिए, क्योंकि हमारा बहुत पुराना नाता है और रेगुलर बेसिस पे भी हम डे टू डे बेसिस पे मैं कहूँगा खेती बाड़ी से बहुत वाकिफ है। अब जब भी बात आती है किसी भी प्लांट की फर्टिलाइजर की बात आती है, किस तरीके के न्यूट्रिएंट्स, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स उसको चाहिए होते हैं, वो आप सोचते हो, समझते हो यार किस तरीके की चीज़ें चाहिए होती है। उनके ऊपर अगर आप देखोगे तो मेजर आपका जो कंपोनेंट होता है वो एनपीके। अब आप कहोगे यार एनपीके क्या है? नाइट्रोजन, फास्फोरस और के फॉर पोटेशियम। ये बहुत इंपॉर्टेंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स होते हैं कहीं पे भी। अगर ये देखिए, अभी तो एनपी की, एनपीके फर्टिलाइजर वगैरह आपको मिल जाते हैं अलग-अलग कंपनी जिसके ऊपर काम करते हैं, लेकिन जनरली आप देखते हो जैसे कि मैं अगर आप बिल्कुल और ग्राउंड लेवल पे जाऊं तो इस तरीके के फर्टिलाइजर नहीं, आपको नेचुरली ऑर्गेनिक चीज़ें चाहिए होगी। तो जो आपकी गोट्स यानी कि बकरियां होती है, बकरी आप देखोगे जैसे काउ डंग आप खाद बनाते हो, उसकी बकरियों के जो मैं कहूँगा डंग जो भी हो, उससे जो खाद बनाते हो वो नाइट्रोजन रिच बहुत ही इंपॉर्टेंट वो खाद होती है। बचपन में हम लोग देखते थे जहाँ पे जिसकी भी बकरी है वहाँ से बहुत सारे बोरे भर भर के उस खाद को यूज करते थे। जब मिर्च की खेती करते थे तो मुझे ये पॉइंट याद आया और आपके साथ शेयर करते थे कि मैं आपको बिल्कुल ग्राउंड लेवल की रियलिटी फैक्ट वाली चीज़ें बताने की, शेयर करने की कोशिश करता हूँ, जिन पर हमने प्रैक्टिकली काम किया हुआ है, प्रैक्टिकली उन चीज़ों को किया हुआ है, देखा है। और वहाँ पे मिर्च की खेती के लिए अक्सर, क्योंकि वहाँ पे हमें नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है, तो अक्सर वो बकरी जो गोट मैं आपको कह रहा हूँ, वो चीज़ें वो खाद यूज किया करते थे। आप देखोगे, अब देखिए यहाँ पे एग्रीकल्चर के स्टॉक की बात ही तो एक और पॉइंट मैंने आपके सामने ऐड कर दिया। देखिए ये बहुत सारे एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट इसके पास होते हैं। देखिए अलग-अलग तरीके के, अलग-अलग तरीके के आप देख सकते हो यहाँ पे, चाहे हर्बिसाइड की बात करो, चाहे पेस्टिसाइड की बात करो, या फिर आप बात करो यहाँ पे फर्टिलाइजर्स की, तो ये उसी सेगमेंट में काम करता है अराइज एग्रो लिमिटेड। बहुत सारे प्रोडक्ट है, micro nutrient, water soluble NPK, देखिए again water soluble NPK, organic bio products, high density inputs, crop specific चीज़ें यहाँ पे देखने को मिल रही हैं, प्लांट प्रोटेक्शन के लिए, एक्वाकल्चर, एनिमल न्यूट्रिएंट के लिए, इन सब सेगमेंट में ये काम करता है। ये कंपनी ऐसा नहीं है कि पहली, देखिए अभी की कंपनी है, ये बहुत पुरानी ये कंपनी है। छोटा मार्केट कैपिटलाइजेशन जरूर है, इतना बड़ा ग्रोथ अभी देखने को मिला नहीं है, लेकिन पिछले कुछ टाइम में काफ़ी इंपॉर्टेंट, पिछले कुछ सालों में इसने रेवेन्यू ग्रोथ और प्रॉफिट ग्रोथ दिखाया। लेकिन हमारी नज़रों में देखिए कोई भी स्टॉक आता है तो हम उसको एक डिफरेंट लेंस से देखते हैं। फंडामेंटल्स तो ठीक है, लेकिन क्या उस स्टॉक में अभी अपॉर्चुनिटी बन रही है, क्या उस स्टॉक में SMART MONEY एक्टिवेट होती हुई दिख रही है? अगर दिख रही है, अगर हम उसमें INVESTMENT करेंगे तो हमारा रिस्क कितना है, ये हमारे व्यू पॉइंट्स होते हैं किसी भी स्टॉक पे वीडियो बनाने के लिए। अगर रिस्क को आप नहीं समझोगे तो मैं आपको बार-बार कहता हूं कि risk management is the key. मैं क्यों कहता हूं ये पॉइंट, देखिए रिस्क मैनेजमेंट के बारे में लोगों को अवेयरनेस बहुत कम होती है। तो मैं आपको कहूंगा अगर आप हमारे वीडियो, हमारे चैनल के माध्यम से थोड़ा बहुत भी रिस्क मैनेजमेंट के बारे में सीख पा रहे हो तो ये चीज़ें, ये इन्फॉर्मेशन अपने तक सीमित ना रखें, एटलीस्ट अपने फैमिली सर्कल या फ्रेंड सर्कल तक ये रिस्क मैनेजमेंट Stock Market में या फिर रियल लाइफ में भी यहाँ पे ज़रूर शेयर करें, ताकि वो भी, अगर आप कुछ ही लोगों को भी यहाँ पे अवेयर करोगे तो डेफिनेटली उनको भी इस चीज़ का फ़ायदा होगा। अब अराइज एग्रो हमारे सामने आया, उससे पहले अगर हम देखें, बात करते देखिए अभी रिसेंटली ब्रेक पे जाने से पहले हमने आपके लिए वीडियो क्रिएट किया था NACL इंडस्ट्रीज केमिकल स्टॉक का 82 के प्राइस पे, और दिसंबर 21 का ये वीडियो था। अगर आप देखोगे NACL इंडस्ट्रीज 82 कहाँ पे था, ये देखिए दिसंबर 21। आपको यार क्या कंसोलिडेशन दिया 4-5 दिन, उसके बाद एक और ऑलरेडी मतलब 82 से लेके 102 के अराउंड तक जाना, ऑलमोस्ट 20 पॉइंट का ये जंप आपको कम लग रहा होगा, लेकिन ये 25% का जंप है। अगर आप ओवरऑल देखो इस पर्टिकुलर पार्ट को, मैं आपको बार बार कहता हूँ ना कि इंपल्स बनी है तो वॉल्यूम है, अगर करेक्शन नेग्लिजिबल वॉल्यूम के साथ होगा, अगर आप देखो in comparison to the impulse, तो फिर से जब वॉल्यूम जनरेट हुआ, you can just see what happen. ये 25% की रैली है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट लो रिस्क, और अगर आप इसको तसल्ली से देखोगे तो मैं आपके लिए वीडियो क्यों लेके आया था, भाई यही कारण था। ये देखिए ये कारण था, हमें ये low risk high momentum, low risk high momentum और हाई प्रोबेबिलिटी की अपॉर्चुनिटी पे मेजर फोकस रखना होता है, जहां पे हम जल्दी से जल्दी मैं कहूँगा चीज़ें अपने मूव को कैप्चर कर पाएँ और प्रॉफिट को जेब में डाल पाएँ। और आज उसी तरीके से अराइज एग्रो आपके सामने आया है। ये मंथली चार्ट है, क्या है मंथली चार्ट। अब आप तसल्ली से देख रहे होंगे, मैंने आपको NACL का जो अभी जो स्टॉक का चार्ट दिखाया उसका मेजर कारण यही था दिखाने का। आप देख सकते हो इंपल्स बनी, करेक्शन आई, करेक्शन आई तो वॉल्यूम गायब, फिर से इंपल्स की बनी टावर बड़े बड़े और सीधे प्राइस पहुंचा 90 से लेके 190। आप कहोगे वाह क्या रैली थी। अगर आप इसी अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करते हो तो आपको ये इस रेंज में मिलता with a stop loss of this, और इसको और इम्प्रोवाइज आप कर सकते हो। अब देखिए कहाँ से हम कहाँ आ गए। आप कहोगे यार हम आए, हम 200 के लेवल से 130 120 की रेंज में आए, लेकिन वॉल्यूम गायब, वॉल्यूम नदारद। जब वॉल्यूम गायब है, करेक्शन में वॉल्यूम खत्म है, तो समझिए, तो समझिए SMART MONEY is activated. यही तो हमने यहाँ पे आपको बताया, 3-4 महीने की ये करेक्शन, 3-4 महीने की ये करेक्शन, तो अपॉर्चुनिटी क्या तैयार हो रही है अब आप खुद समझ लीजिए। लेकिन, लेकिन again what is the risk associated with this investment, यही तो इंपॉर्टेंट पार्ट है। मैं आपको बार-बार कहता हूं कि आपका पोजीशन साइज कभी भी हो आपके रिस्क एरिया, रिस्क अफोर्डेबिलिटी से बाहर नहीं होना चाहिए। ये क्यों कहते हैं? क्योंकि अगर पोजीशन साइज रिस्क अफोर्डेबिलिटी के बाहर चला जाता है तो क्या लगता है? डर, यानी कि भय। जब भय लगेगा तो फिर आप अपनी पोजीशन को बहुत जल्दी एग्जिट करने की कोशिश करोगे। अब इसी लेवल को देख लीजिए, जैसे मैंने लास्ट करेक्शन की बात कही तो ये नाइन्टीज का रेंज और यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस डीप वाला, और इमीडिएट अगर देखा जाए तो ये देखिए, और रैली चली, रैली में इस ब्रेकआउट के नियर फिर से देखिए ब्रेकआउट सक्सेसफुल होने के चांसेस, उसके नियर आपको पुल बैक, उसके नियर कंसोलिडेशन, छोटी करेक्शन, ये ब्रेकआउट अच्छे ब्रेकआउट की पहचान होती है। अब सिमिलर फैशन पे अगर आप देखोगे, ये जो करेक्शन अभी चल रही है जहां पे वॉल्यूम बिल्कुल गायब है, नदारत है मैं कहूंगा, आप देख सकते हो बेस का फॉर्मेशन हो रहा है, यानी कि जो बेस था एक काइंड ऑफ स्प्रिंग यहाँ पे बनती हुई दिख रही है। दिख रही है कि नहीं दिख रही स्प्रिंग काइंड ऑफ, जो वाइकॉफ की हम स्प्रिंग की बात करते हैं। अब डाउन द लाइन अभी इसमें मूवमेंट जिस तरीके से सिचुएशन बनेगी, अब आप देखोगे कि ये एरिया कैसे पार होगा। ये एरिया यहाँ पे पार होके कंसोलिडेट भी हो सकता है और एक काइंड ऑफ अगर करेक्शन भी इन एरियाज में दे दे तो मजा आ जाए। तो देखेंगे इसको छोटे टाइम फ्रेम वाइज कभी भी हो, ये चीज़ हमेशा याद रखें। आपको क्या करना है, जो मैं बार-बार आपको एक प्रोसेस के पार्ट बारे में बताता हूँ। देखिए जैसे ये मंथली की करेक्शन हो रही है रिजॉल्व, इसके रिजोल्यूशन को समझने के लिए सारी चीज़ें हमने देखिए मेंबरशिप वाली सीरीज में डिटेल में बता रखी है। और, और ऐसा कुछ नहीं है कि देखिए यहाँ पे हमें कोई मेंबरशिप आपके लिए भाई बेचनी है, थोपनी है, ऐसा कोई सिस्टम नहीं है। अगर आप रेगुलर व्यूअर हो तो वही चीज़ें हम आपको रेगुलर वीडियोज़ में एग्जाम्पल के साथ बताते हैं, एक नए स्टॉक के साथ बताते हैं। लेकिन हाँ, वहाँ पे स्ट्रक्चर्ड वे में आप देख सकते हो उनको और समझ सकते हो, सीख सकते हो, और नए नए वीडियोस हम वहाँ पे ऐड करते रहते हैं। तो ये इंपॉर्टेंट पार्ट है। और देखिए हमारा गोल यहाँ पे है लर्निंग का। देखिए टिप्स या रिकमेंडेशन का नहीं, लर्निंग का मेजर गोल है और वो उम्मीद करता हूं आप तक अच्छे से पहुंच रही होगी। जिस तरीके से हमारे पास पॉजिटिव कमेंट्स आते रहते हैं तो ये उम्मीद करते हैं कि हाँ आप उससे डेफिनेटली कुछ ना कुछ सीख रहे हो। अब ये मंथली की करेक्शन रिजोल्यूशन है, मैंने आपको क्या बताया कि किस तरीके से देखना है, छोटे टाइम फ्रेम यानी कि वीकली, डेली, आवरली, इन पे देखना है कि कैसे ये रिजॉल्व हो रही है। इसके रिजोल्यूशन के अलग-अलग तरीके, चाहे वाइकॉफ को देखो आप, चाहे मैं कहूँगा डाउ के failure swing, non failure swing को देखिए, देखिए आप। अब, अब, अब सिचुएशन देखिए आप, फिलहाल ये एराइज एग्रो, बहुत सारे कमेंट्स हमारे पास आते हैं कि इनके लेवल्स बताइए। देखिए क्या लेवल्स बताइए। देखिए लेवल्स अगर हम यहाँ पे टिप्स या रिकमेंडेशन देने के लिए तो बैठे नहीं कि भैया आप 150 पे खरीद लो, 140 पे खरीद लो। इंपॉर्टेंट पार्ट है प्रोसेस की, जिसके ऊपर हमारा मेजर फोकस होता है। मैं फिर से रिपीट करूंगा फोकस। अब देखिए ये हम आ गए डेली टाइम फ्रेम में। मैं आपके लिए क्यों ये डेली टाइम फ्रेम पे वीडियो लेके आया हूँ, आप ज़रूर समझ गए होंगे। एराइज एग्रो का ये वीडियो आपके सामने आने का कारण है ये 154 का प्राइस आपको ज़रूर देखने को मिल रहा है। ये कारण है देखिए, ये कारण है देखिए, ये कारण है देखिए, और ये सारी सिचुएशन बनती हुई दिख रही है इन एरियाज में। अब कारण जरूर समझ गए होंगे आप। एक, एक मैं कहूँगा एक बॉक्स टाइप की सिचुएशन, एक रेंज टाइप की सिचुएशन देखने को मिल रही है जो कभी भी पार हो सकती है। बस यही कारण है ये वीडियो आपके सामने आया है, समझ जरूर गए होंगे आप। चलिए फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। उम्मीद करता हूँ सीखने को आपको बहुत कुछ मिला होगा। वीडियो अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए और प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप मेंबरशिप भी ज्वाइन कर सकते हो Join Button पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.